Namaskar doston, माता दुर्गा की पूजा का उत्सव चैत्र नवरात्रि आने वाली है। कई लोग शुभ काम के लिए इसका इंतजार करते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि चैत्र नवरात्रि 2024 पर खरमास का बुरा साया है? चैत्र नवरात्रि के किसी दुष्परिणाम से बचने के लिए आपको किन किन कामों से दूर रहना चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब ग्रहों के राजा सूर्य गुरु की राशि धनु और मीन में भ्रमण करते हैं तो इस महीने को खरमास कहते हैं। मान्यता है कि इस समय सूर्यदेव गुरुदेव बृहस्पति से मंत्रणा और उनकी सेवा करते हैं। इस कारण धरती पर उनका प्रभाव कम रहता है। इसलिए इस समय शुभ कार्य नहीं किए जा सकते, क्योंकि ऐसा करने से इन कामों में विघ्न पड़ता है। इस समय केवल पूजा पाठ जप तप का विधान है। चैत्र नवरात्रि में खरमास का बुरा साया, शुरू के पाँच दिन न करें ये काम। इधर 14 मार्च को सूर्य नारायण ने मीन राशि में प्रवेश किया है। अब सूर्य 13 अप्रैल को रात नौ बज के पंद्रह मिनट पर रेश मेष राशि में प्रवेश करेंगे, तब खरमास खत्म होगा। उधर 9 अप्रैल से चैत्र नवरात्र शुरू हो रही है, इसलिए शुरुआत के पाँच दिन गृह प्रवेश, नई संपत्ति खरीदने जैसा शुभ काम बंद रहेंगे। चैत्र नवरात्रि पर खरमास के बुरे साये के बीच कौन से काम पर रोक है और कौन से काम कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सामान्य रूप से नवरात्रि में सभी काम शुभ किए जा सकते हैं, लेकिन शुरुआत के पाँच दिन खरमास पड़ रहे हैं, इसलिए इस समय शुभ काम के लिए रुक ही जाना बेहतर है, क्योंकि कार्य की सफलता के लिए जल्दबाजी ठीक नहीं। आइए जानते हैं हम वो कौन-कौन से काम नहीं कर सकते हैं। गृह प्रवेश जैसे शुभ काम ना करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार खरमास में गृह प्रवेश, यज्ञोपवीत ब्राह्मणों को छोड़कर समेत सभी सोलह संस्कार आदि इस समय करने से परहेज करना चाहिए, वरना इन कामों में बाधा आती है और बाद में भी इसके दुष्परिणाम झेलने पड़ते हैं। प्लाट, रत्न आभूषण आदि की न करें खरीद। मान्यताओं के अनुसार खरमास में प्लाट, रत्न आभूषण, नया वाहन, घर की खरीद नहीं करनी चाहिए, वरना इसमें भी आर्थिक नुकसान हो सकता है। साथ ही ये चीज़ें भविष्य में भी किसी दुष्परिणाम का कारण बन सकती हैं। कोई नया काम शुरू न करें। खरमास की नवरात्रि में किसी नए काम, नए व्यापार को शुरू करने से भी परहेज करना चाहिए और खरमास के बाद नवरात्रि के छठे दिन इस काम को कर सकते हैं।
तो आइए जानते हैं अब हम खरमास में, खरमास की नवरात्रि में क्या क्या कर सकते हैं। नवरात्रि माता की पूजा का उत्सव है। इस समय सभी को विधि विधान से माता दुर्गा की पूजा करनी चाहिए, जबकि खरमास वाले दिनों में शुभ काम से परहेज करना चाहिए। लेकिन इस समय मुंडन और नए कपड़े खरीदने जैसे काम कर सकते हैं। इस समय ब्राह्मण यज्ञोपवीत भी कर सकते हैं, क्योंकि उपनयन यानी पठन पाठन ब्राह्मणों का कार्य है। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगे तो कृपया हमारे इस चैनल को एक लाइक और एक सब्सक्राइब अवश्य ही करिएगा। धन्यवाद।